So hey welcome back to channel कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सबसे होकर आज के 20 मिनट रिवीजन सीरीज हम जो चैप्टर करने जा रहे हैं class 12 करने जा रहे हैं coordination compound बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर काफी डिमांडिंग चैप्टर तो मैंने सोचा आपके लिए बहुत प्यारी सी वीडियो बना दी जाए। नए हो चैनल पर सब्सक्राइब मार दो वीडियो को लाइक करो दोस्तों में शेयर करो मेरे Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर ले। एंड अगर आपको इसके Notes चाहिए कि यहाँ पे बहुत ही बेस्ट शॉर्ट Notes हैं हैंड रिटन तो प्लीज आप जाके जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आप फटाफट हमारे English World App डाउनलोड कर लें और पूरा जो प्रोसेस है आप कैसे उनको एक्सेस कर सकते हो वो डिस्क्रिप्शन में लिखा है फटाफट जाकर चेकआउट करें इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ये पूछा जाता है coordination compound होता क्या है? What is coordination compound a compound containing क्या कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स वो भी किसके बीच में? एक तो आपका सेंट्रल मेटल एटम हो गया और दूसरा आपका हो गया नंबर ऑफ अदर एटम्स और ग्रुप्स उसके बीच में जहां पे आपका बेसिकली जिसके अंदर कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स आपको देखने को मिलते हैं उसको हम बोलते हैं coordination compound आई होप की डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। सो, अब हम बात करने वाले हैं यहाँ पे Werner theory of coordination compounds इसके अकॉर्डिंग और जो वर्नर थे वो थे father of coordination chemistry and इनके अकॉर्डिंग उन्होंने क्या चीज बताई है कि जो ट्रांजिशन मेटल्स होते हैं मेरे वो दो टाइप की वैलेंसीज यहाँ पे उनके पास वो पजेस करते हैं। टू टाइप्स ऑफ वैलेंसीज वो कौन कौन सी वैलेंसीज है? अगेन एक तो आपकी प्राइमरी वैलेंसी हो गई, ठीक है। अब प्राइमरी वैलेंसी की अगर मैं प्राइमरी वैलेंसी की बात करूं तो प्राइमरी वैलेंसी भाई क्या होती है? इट इज आयनाइजेबल वैलेंसी होती है सबसे पहले, और it is satisfied only by anions सिर्फ एनायंस के हेल्प से ये सेटिस्फाई होती है। तो इट इज रिफर्ड एज क्या? It is referred to as oxidation state आपने ऑक्सीडेशन स्टेट सुना होगा। तो यहां पे अगर मैं बात करूं प्राइमरी वैलेंसी तो it is referred as oxidation state और again it is represented by the dotted lines while writing the structure of the complex अभी मैं आपको एक एग्जांपल के फॉर्म में बताऊंगा चीजें कुछ, और उसके बाद अगर हम बात करें सेकेंडरी वैलेंसी की again secondary valency non ionizable valency है और it is satisfied by anions और न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स और रेयरली विद कैटाइंस भी यहाँ पे कभी कभी वहां पे पाया जाता है। अभी आपको एक, एक एग्जांपल के हेल्प से आपको चीजें समझाऊंगा। और यहाँ पे जो ग्रुप्स होते हैं जो सेटिस्फाइंग सेकेंडरी वैलेंसीज होती है उनको बोलते हैं लीगेंड्स या फिर लाइगेंड्स आप बोल सकते हो। जो नंबर ऑफ सेकेंडरी वैलेंसीज होती हैं वो बताती है यहाँ पे आपके कोऑर्डिनेशन नंबर को। तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड चैप्टर का नाम है, तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर के बारे में आप डेफिनेटली जानोगे। जैसे वहां पे आपके डॉटेड लाइंस थी तो यहाँ पे आपको सॉलिड लाइंस देखने को मिलती है। Solid lines while writing the structure of the complex वहां डॉटेड थी या सॉलिड थी। अभी आपको फटाफट से एक एग्जांपल दिखा देता हूं। अब यहाँ पे आप एक डायग्राम देखो फटाफट से, ये आपके लिए मैंने स्ट्रक्चर बनाया हुआ है जिसमें आपकी थ्री डॉटेड लाइंस आपको देखने को मिल रही है। आपको देखो एक, दो और तीन, तीन डॉटेड लाइंस है जो कि आपको क्या शो कर रही है, प्राइमरी वैलेंसी अगेन। और आपको सिक्स सॉलिड लाइंस देखने को मिली, छह सॉलिड लाइंस जो कि आपके यहाँ पे सेकेंडरी वैलेंसी को शो कर रही है। तो इस स्ट्रक्चर के बेसिस पे आप समझ गए हो कि डॉटेड लाइंस एंड आपकी सॉलिड लाइंस कैसी कैसी वैलेंसीज को डिनोट कर रही है। अब हमने लिगेंड्स की बात करी तो जो लिगेंड्स होते हैं आपके लाइगेंड्स होते हैं वो directed in the space around the central metal atom in different ways. ये चीज किसमें रिजल्ट करती है, into definite geometry to the molecule. एक, एक डेफिनेट ज्योमेट्री आपको मिल जाती है मॉलिक्यूल की। यहाँ पे अगर मैं लिगेंड्स के यहाँ पे इसके बेसिस पे बात करूं, जैसे यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दे रखे हैं कि number of ions given given by some molecules अगर मैं बात करूं तो जैसे C O C L three dot six N H two gives, यहाँ पे इस टाइप के मॉलिक्यूल यहाँ पे शो कर रहा होता है, ये इस टाइप का मॉलिक्यूल शो कर रहा होता है। तो ये आपको बताया गया कि लिगेंड्स के बेसिस पे, सेंट्रल मेटल एटम के बेसिस पे कैसे कैसे यहाँ पे आपके डिफरेंट डिफरेंट कॉम्प्लेक्सेस आपको देखने को मिल रहे होते हैं। ये जस्ट एक एग्जाम्पल से अभी कुछ आगे जो मेन इंपॉर्टेंट इसके इंपॉर्टेंट बातें इस चैप्टर से रिलेटेड वो हम आगे करने वाले हैं। अब हम बात करने वाले हैं डबल सॉल्ट्स की। भाई डबल सॉल्ट्स क्या होते हैं? अब जो डबल सॉल्ट्स होते हैं exist only in the solid state, सिर्फ और सिर्फ सॉलिड स्टेट में ये एग्जिस्ट कर रहे होते हैं डबल सॉल्ट्स, और इन एक्वस सॉल्यूशन ये डिसोसिएट हो जाते हैं कंप्लीटली इनटू आयंस।
तो ये इनका डिसोसिएशन हो जाता है इनटू आयंस। अगर मैं एक्वस सॉल्यूशन की बात करूं, इसकी बात करें हम डबल सॉल्ट्स की, ठीक है भाई। इसके एग्जांपल बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल आपको दिख रहा है यहाँ पे K C L dot M G C L two dot six H two O example हो गया डबल सॉल्ट का, मेन आपके डिसोसिएट हो जाते हैं in aqueous solution into ions, completely dissociation. So अगर हमने यहाँ पे डबल सॉल्ट्स की बात कर ली तो सेकंड जो कंपाउंड्स होंगे वो होंगे coordination compounds. ये जो चैप्टर का भी नाम है, तो coordination compound retain both in the form of solid as well as liquid यहाँ पे, अ, स्टेट में रिटेन होते हैं और साथ साथ they will remain as the compound in aqueous state और यहाँ पे डिसोसिएशन नहीं हो रहा होता, आयंस में डिसोसिएशन इनका नहीं होता। जैसे डबल सॉल्ट्स का आयन में डिसोसिएशन हो रहा था, coordination compounds का आयन में डिसोसिएशन नहीं हो रहा होता। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे एग्जांपल से दे रखे हैं, बहुत बेसिक से एग्जांपल है, इनके बारे में आप आगे अच्छे से जब मैं आपको बताऊंगा कोऑर्डिनेशन नंबर वगैरह, वहां पे आप अच्छे से चीजों को समझोगे, इनके नेम्स, इनके नॉमेनक्लेचर, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर वगैरह भी हम इनके एग्जाम्पल्स की हेल्प से ही बताएंगे coordination compounds की। तो फटाफट उसको पढ़ते हैं। अगर अब मैं बात करूं आपकी कोऑर्डिनेशन एंटिटी या फिर कोऑर्डिनेशन स्फीयर की, तो इसमें कैसे कैसे आपका बेसिक आपकी चीजें बन रही होती हैं। सबसे पहले आपको कोऑर्डिनेशन एंटिटी में आपका सेंट्रल मेटल एटम होता है या फिर आयन होता है, जो कि यहाँ पे बाउंडेड होता है by fixed number of ions या फिर मॉलिक्यूल्स। तो फिर आपको सेंट्रल एटम मैंने यहाँ पे आयन के बारे में बेसिकली बात करी गई सबसे नंबर वन, और it is enclosed in a square bracket. यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट आपने देखा ना इसके एग्जांपल में, उसमें एनक्लोज होता है और कलेक्टिवली यहाँ पे कोऑर्डिनेशन स्फीयर का मैं यहाँ पे टर्म देता हूं इस चीज को, जो ब्रैकेट के अंदर होता है वो पूरा कोऑर्डिनेशन स्फीयर, उसमें सेंट्रल एटम होता है, लिगेंड्स वगैरह होते हैं, आपके ग्रुप्स होते हैं, और साइड में और जो ब्रैकेट लग जाता है उसके अंदर पूरा यहाँ पे कोऑर्डिनेशन स्फीयर का फॉर्मेशन हो रहा होता है। और जो आपके आयोनाइज्ड आपके जो ग्रुप्स होते हैं, आयोनाइज्ड ग्रुप्स जो होते हैं वो आपके ब्रैकेट के बाहर लिखे जाते हैं और उनको मैं बोलता हूं काउंटर आयंस का नाम देता हूं। तो आपको, आपको कोऑर्डिनेशन स्फीयर और आपको काउंटर आयंस में आपको मतलब I hope कि समझ में आ गया होगा। जैसे कि यहाँ पे बहुत प्यारा सा एग्जांपल दे रखा है, ये आपका एक आपका पूरा कॉम्प्लेक्स दे रखा है कोऑर्डिनेशन एंटिटी, जिसमें आपका जो कोबाल्ट है, आपको यहाँ पे कोबाल्ट दिख रहा है, ये रहा, ये आपका जो है, ये आपका, ये आपका मेन आपका सेंट्रल एटम है जो कि सराउंड कर रहा है बाय थ्री अमोनिया मॉलिक्यूल्स। और यहाँ पे देखो आप, आपको यहाँ पे थ्री अमोनिया मॉलिक्यूल्स देखने को मिल रहा है और थ्री आपको क्लोराइड आयंस देखने को मिल रहे हैं, थ्री क्लोराइड आयंस आपको देखने को मिल रहे हैं। तो ये आपकी कोऑर्डिनेशन एंटिटी का फॉर्मेशन कर रहा है। I hope किसी से एग्जांपल समझ में आ गया होगा। जैसे कि सेंट्रल एटम की बात हो रही थी, तो अगर यहाँ पे बात करूं कोऑर्डिनेशन एंटिटी की, तो जिस एटम की यहाँ पे, जिस एटम से यहाँ पे फिक्स्ड नंबर ऑफ आयंस या फिर ग्रुप्स यहाँ पे डेफिनेटिव ज्योमेट्री यहाँ पे बाइंड उससे, अ, मतलब बाइंड उससे, उससे बाउंडेड है और एक अरेंजमेंट बना रहे हैं, ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट का फॉर्मेशन कर रहे हैं अराउंड it, तो उसको मैं बोलता हूँ यहाँ पे सेंट्रल एटम। I hope कि सेंट्रल एटम आपको ऑलरेडी पता है, बस बेसिक सी डेफिनेशंस है। अब लिगेंड्स की बात करते हैं, लाइगेंड्स की बात करते हैं, तो species which donate lone pair electron pairs, lone pair या फिर इलेक्ट्रॉन पेयर आपका हो गया, आ, इनको हम बोलते हैं ligand. On the basis of number of electron, आ, जो कि यहाँ पे अवेलेबल है यहाँ पे फॉर द डोनेशन, लिगेंड्स यहाँ पे क्लासिफाइड होकर जाते हैं, उनकी कुछ क्लासेस होती हैं। तो they are classified on the basis of charge या फिर on the basis of the denticity. Charge के बेसिस पे न्यूट्रल हो गया, एनायनिक हो गया, कैटायनिक हो गया, या फिर अगर मैं डेंटिसिटी की बात करूँ तो वहां पे आपका monodentate, bidentate, poly, flexi, ambidentate वगैरह यहाँ पे कुछ क्लासिफिकेशन होती है। जस्ट एक नॉर्मल थ्योरी के पर्पज से ये टर्म आपको समझाइए। इसके बाद हम मेन टॉपिक्स पे चलते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे very very important topic coordination number की। कोऑर्डिनेशन नंबर से हमेशा डेफिनेटली क्वेश्चन आता है। कोऑर्डिनेशन ऑफ मेटल एंड आयन, ये कॉम्प्लेक्स, ये यहाँ पे डिफाइन करा जा सकता है the number of ligand donor atoms to which the metal is directly bonded. जितने भी आपके number of ligand donor atoms हैं जिसके साथ आपको जो मेन सेंट्रल एटम आपका बाउंडेड है, वो यहाँ पे उस नंबर को बोलूँगा कोऑर्डिनेशन नंबर। आई होप कि तुम ये चीज समझ में समझ गए होगे। जो आपकी शेप ऑफ कॉम्प्लेक्सेस है वो इन कोऑर्डिनेशन नंबर पे बहुत ज्यादा डिपेंड करता है। जैसे आपके यहाँ पे प्यारी सी टेबल दे रखी है, आई होप कि तुम यहाँ पे दिख रही होगी। इस टेबल के अकॉर्डिंग तुम्हें सब कुछ लिखा है। जैसे अगर कोऑर्डिनेशन नंबर टू है तो आपकी shape of the complex linear होगी, थ्री है तो ट्राइगोनल प्लेनर होगी, फोर है तो टेट्राहेड्रल स्क्वायर प्लेनर होगी, फाइव है तो स्क्वायर पिरामिडल होगी, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल होगी, सेवन है तो पेंटागोनल बाई पिरामिडल होगी। ये आपको पूरी यहाँ पे टेबल वगैरह दे रखी है। ये आपने चीज केमिकल बॉन्डिंग में भी पढ़ रखी होगी। केमिकल बॉन्डिंग का लिस्ट लेक्चर नहीं देखा, फटाफट जाकर देख ले। हाइब्रिडाइजेशन वगैरह मैं दोबारा यहाँ पे नहीं पढ़ाऊंगा, प्लीज केमिकल बॉन्डिंग जाके पढ़ लो, वहां पे मैंने अच्छे से पढ़ा हुआ है इलेवंथ क्लास में, ठीक है। अब यहाँ पे again oxidation number of the central atom की बात की गई है कि oxidation number of central atom in the complex defined as charge it would carry if all the ligands are removed. अगर सारे लिगेंड्स को रिमूव कर दूं, जो वो चार्ज कैरी करके चल रहा है वो मेरा यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे oxidation state with electron pairs that are shared with the central atom. यहाँ पे अगर मैं बात करूं वो सब हटा दिया जाए, अगर यहाँ पे रिमूव कर दिया जाए यहाँ पे लिगेंड्स वगैरह, तो उसको मैं बोलता हूँ ऑक्सीडेशन नंबर। ये आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, उसको दोबारा दोबारा आपको पढ़ाने की जरूरत है नहीं, ऑलरेडी ऑक्सीडेशन नंबर वगैरह। अब यहाँ पे कुछ कंपाउंड्स के यहाँ पे जिक्र किया गया, जैसे यहाँ पे आपको homoleptic and heteroleptic compound complex compound होगा। होमोलेप्टिक मतलब होमो मतलब क्या होगा, complex in which the central metal atom जो होगा वो बाउंड करा जाएगा किससे, only one kind of ligand से यहाँ पे बाउंडेड है, only one kind of ligand से बाउंडेड, होमो मतलब। हेट्रो मतलब जस्ट आपके डिफरेंट टाइप ऑफ लिगेंड से बाउंडेड है। देखो यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि bound with more than one kind of ligand से बाउंड, जैसे ये आपका हो गया, देखो ये आप इससे ही बाइंडेड है और इससे ही बाइंडेड, सेम काइंड से नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट काइंड से लिगेंड से बाउंडेड है सेंट्रल एटम, ठीक है। होमोलेप्टिक और हेट्रोलेप्टिक समझ गए हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे rules for naming coordination compound, ये अच्छे से पढ़ना है हमें कि जो एनाइन होता है वो हमेशा यहाँ पे कैटाइन के बाद ही नेम किया जाएगा, ठीक है। ये तो आपकी नॉर्मल, आपको एग्जाम्पल सब समझाऊंगा वहां पे सब समझ में आ जाएगा। जो कॉम्प्लेक्स पार्ट होता है वो written in one word and name of the coordination compound जो होता है वो स्टार्ट विद स्मॉल लेटर से हम स्टार्ट करते हैं हमेशा, याद रखना, हमेशा हम स्मॉल लेटर से यहाँ पे उसका नेम स्टार्ट कर रहे होते हैं कोऑर्डिनेशन किसी भी कंपाउंड का। In the naming of coordination sphere the ligand जो होते हैं are named in the first in alphabetical order. जो आपका अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहला है उसका मतलब आपका more than one kind of ligand present है, तो आपको जो पहला अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जो आपका प्रेजेंट है आपको पहले वो लिखना है, उसके बाद आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग फॉलो करते करते बाकी लिगेंड्स के नाम लिखने हैं। आपको उसके बाद आपको सेंट्रल एटम, उसके बाद ऑक्सीडेशन स्टेट लिखनी होती है उसकी, इन रोमन नंबर से आपको लिखनी होती है वो चीज। And name of the anionic ligand जो होता है वो हमेशा ओ से एंड हो रहा होता है, कैटायनिक लिगेंड का ईएम से एंड हो रहा होता है। और यहाँ पे जो प्रीफिक्सेस है वो आप डाई, ट्राई, टेट्रा वगैरह यूज कर सकते हो, पेंटा, हेक्सा, है ना, to indicate the number of each ligand, कितने यहाँ पे लिगेंड प्रेजेंट है उसके लिए आप ये बाई, ट्राई, है ना, पेंटा वगैरह ये सब आप यूज कर सकते हो। बट यहाँ पे अगर बात करूं पर मान लो कुछ कुछ लिगेंड्स होते हैं जिसका जिसमें जिसके नाम में इस टाइप के कभी प्रीफिक्स आपके अगर उस केसेस में आपको क्या करना है, किस टाइप के प्रीफिक्सेस यूज करने हैं आपको, जैसे कि आपका ट्रिस हो गया, टेट्राकिस हो गया, इस टाइप के आपको उस, उस केसेस में यूज करने पड़ेंगे। फिर आप डाई ट्राई ये सब यूज नहीं कर सकते। अगर आपके लिगेंड के नाम में ये प्रीफिक्सेस आ रहे हैं डाई ट्राई ये सब, तो आप प्लीज इस वाले को यूज मत करना, फिर आप ये ट्रिस, ट्रिस, टेट्राकिस, पेंटाकिस, हेक्साकिस ये सब आपको यूज करने होंगे उस केस में। चलो ये सब आपको समझ में कैसे आएगा, जब आप एक एग्जाम्पल देख लोगे, एग्जाम्पल से सबको समझ में आने वाला है। जैसे ये आपका एग्जाम्पल दे रखा है T R N S three, three H two O three, C L three, ये आपका पूरा दे रखा है आपका कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। इसका कैसे मैं नाम आ, इसका नामकरण कैसे करूंगा। सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पे दो लिगेंड्स प्रेजेंट है, ठीक है, ये आपका अमोनिया प्रेजेंट है तो आप उसको क्या लिखोगे, अमाइन लिखोगे, बट और ये आपका वाटर है तो एक्वा आप उसको बोलते हो। तो यहाँ पे एक्वा या फिर अमाइन, पहले आपका अगर मैं बोलूँ अल्फाबेटिकल ऑर्डर में तो ए एम और ए क्यू, पहले ए एम आएगा अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग, तो आपका पहले आप लिखोगे तीन है तो आपका क्या हुआ ट्राई अमाइन, ठीक है, फिर कितने आपके वाटर में थ्री, तो ट्राई एक्वा यहाँ तक लिख लिया, ट्राई अमाइन ट्राई एक्वा। उसके बाद आपने क्या लिखा, आपने मेन जो आपका सेंट्रल एटम है सी आर, मतलब आपने क्रोमियम लिखा, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकाला, ऑक्सीडेशन स्टेट कितना हुआ थ्री, थ्री हुआ। उसके बाद आपने क्या लिखा, जो बाहर ब्रैकेट के मतलब स्फीयर के जो बाहर है सी एल थ्री, तो क्लोराइड। हमेशा के बाहर के जो आपके जितने अमाउंट है ना उसको हम कभी यहाँ पे शो नहीं करते, हम डायरेक्टली उसका नाम लिखते हैं, समझ गए। जैसे सी एल थ्री है तो क्लोराइड आपने नॉर्मल लिख दिया, समझ में आ गया। ऑक्सीडेशन नंबर तो निकालना आता है, कोई दिक्कत तो नहीं है, एक बार निकाल के देख लेते हैं फटाफट से। तो इसका थोड़ा निकालने की कोशिश करते हैं फटाफट इसका ऑक्सीडेशन स्टेट आपको अच्छे दिखेगा, रुक जाओ समझाते हैं फटाफट से। देखो यहाँ पे अगर मैं निकालूं है ना, सी आर है तो मैंने इसको एक्स, इसको एक्स लेट कर लिया यहाँ पे x plus N S three का जो होता है, एन एस थ्री का कुछ नहीं होता, एन एस थ्री का आपको जीरो होता है, तो थ्री इंटू जीरो प्लस आपका यहाँ पे वाटर है, वाटर आपका यहाँ पे जीरो हो रहा होता है, तो three into zero plus chloride का कितना होता है, माइनस वन होता है क्लोराइड का, ठीक है, माइनस वन इंटू थ्री, तो माइनस थ्री लिख दूँ एक, एक, एक साथ, है ना, आपका टोटल आपका जीरो होगा। न्यूट्रल आपको कॉम्प्लेक्स है तो न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स इसका आपका जो टोटल कॉम्प्लेक्स का यहाँ पे जीरो होगा, तो कितना होगा ये जीरो जीरो, और ये आपका हो जाएगा x is equals to plus three. इस तरीके से हमने ये चीज लिख लिया। आई होप कि तुम्हें समझ में आ गया होगा हमने कैसे निकाला इसका। जैसे कि बाकी जो आपकी नोमेनक्लेचर है फटाफट आप एनसीईआरटी की बैक एक्सरसाइज लगाना, आपको वहां से डेफिनेटली और आपको यहाँ पे याद समझ में आएगा आपको कैसे करना है। जैसे मैंने एक नॉर्मल आपको थ्योरी बता दी क्या, क्योंकि हम रिवीजन पर्पज के लिए वीडियो है। आइसोमेरिज्म की बात करूँ तो आइसोमेरिज्म में आपको सबसे पहले स्टीरियो आइसोमेरिज्म आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म आपको देखने को मिल रहा होगा। जो इसमें आप कुछ कुछ बहुत बेसिक बेसिक बातें आप फटाफट से इसको रिवाइज करते हैं ना, Notes अगर आपके अपने पास होंगे मेरे वाले तो आपको फायदा मिल जाएगा। तो आप English word app download करो, पूरा प्रोसेस डिस्क्रिप्शन में कैसे इनको एक्सेस कर सकते हो। जो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, टेट्राहेड्रल आपको पता है कैसे होते हैं, वो यहाँ पे एग्जिबिट नहीं कर पाते ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म को। तो जो भी टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस होंगे उनका ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म कैंसिल। तो ये आपको बात यहाँ से पता लग गई। अब जैसे स्क्वायर प्लेनर जो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, स्क्वायर प्लेनर आप कैसे लिख सकते हो, एम ए फोर लिख सकते हो या फिर एम ए थ्री बी के फॉर्म में लिख सकते हो, है ना। ये जो आपके होते हैं, या फिर आपका एम ए बी थ्री हो गया, है ना, ये जो होते हैं एग्जिबिट नहीं कर पाते ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, ये भी आपके ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म एग्जिबिट नहीं कर पाएंगे। चलो और क्या लिखा हुआ है, अगर मैं कुछ स्क्वायर प्लेनर की बात करूं जैसे एम ए टू बी टू या फिर एम ए टू बी सी या फिर एम ए सी बी, ये एग्जिबिट कर लेते हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, ये कर लेते हैं एग्जिबिट। ये मैंने आपको क्यों दिखाया हुआ है, अपने Notes में क्यों ऐड किया, जैसे आपको डायरेक्टली यहाँ पे ऐसे लिख सको, ठीक है। अगर मैं यहाँ से बता सकूं आपको, जैसे जैसे कि मान लो आपको ये वाला आ गया, ये आपका आ गया, ठीक है, तो आप कैसे समझ पाओगे, तो M A two B two ये आप समझ गए, M A two B two मैंने आपको दिखाया, ये देखो ये रहा M A two B two, मैंने आपको दिखाया कि ये जो इस टाइप के स्क्वायर प्लेनर ये एग्जिबिट कर लेते हैं, ये चीज ये लोग कर लेंगे आपके आइसोमेरिज्म। तो आप यहाँ पे बना लोगे इसके ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, सिस और ट्रांस, यहाँ देखो मैंने दो बना दी यहाँ पे, है ना। देखो ये रहा सिस, ये सिस फॉर्म मेरा और ये रहा आपका ट्रांस फॉर्म, है ना। सी एल सी एल एक तरफ है तो सिस हो गया, ये जस्ट अपोजिट हो गए, तो यहाँ पे आपका ट्रांस हो गया। तो ये इस टाइप के आपको मैंने Notes में प्रोवाइड करा है, सबको समझ में आ जाए। सिमिलरली यहाँ पे लिख रखा है अगर M A B C D आपके कंपाउंड है तो वो आपके थ्री ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स आपके शो करेंगे, उसमें भी कैसे दो सिस करेंगे और एक ट्रांस करेगा। ये मैंने क्यों लिखा हुआ है, इसलिए लिख रखा है जिससे आप डायरेक्टली अगर आप मेरे Notes को रिवाइज करोगे बार बार तो आपको याद होती जाएंगी चीजें, बार बार निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये बहुत बेसिक बेसिक बातें कही। स्क्वायर प्लेनर के बारे में थोड़ी मैंने और चीजें लिखी हुई है, फटाफट देखने पढ़ना आप इस चीज को।
ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की बात करूं तो M A six, M A five B ये एग्जिबिट नहीं करेंगे, again M A B five ये नहीं करेंगे। कौन से करेंगे फटाफट देख लेते हैं कौन से करेंगे। M A four P two, M A four B C, M A three B three, ये जो इस टाइप के कॉम्प्लेक्सेस होंगे, है ना, ये आपके शो कर लेंगे, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म एग्जिबिट करेंगे, डेफिनेटली करेंगे। और आपके कौन करेंगे, M A four B two, M A four B C, M A three B three, इस टाइप के भी आप एग्जिबिट कर लेंगे ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। ये कुछ आपको बेसिक बेसिक बातें बताई गई हैं। एक काम करना, वो याद कर लो जो नहीं करेंगे, उसके बाकी आप निकाल के देख लेना, ज़्यादातर तो सही बैठ जाएगा आपके कि वो जो करेंगे वाले, ठीक है। अगेन देखो यहाँ पे ऑक्टाहेड्रल वाला एग्जाम्पल दे रखा है, सिस एंड ट्रांसफॉर्म यहाँ पे मैंने बना रखा है आपके लिए, यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा कि देखो ये M A two B four वाले हैं जो कि यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है, जो कि मैंने आपको बताया भी था उसमें, ठीक है, कि करने वाले, ठीक है। आई होप कि तुम्हें चीज़ समझ में आ गई होगी आइसोमेरिज्म वाली चीज़ ऑक्टाहेड्रल के लिए। आइसोमेरिज्म वाला जो टॉपिक है मैंने अच्छे से तुम्हें यहाँ पे इलेवंथ वाले क्लास के जो लेक्चर्स है केमिस्ट्री उसमें समझाया हुआ है, तो प्लीज आइसोमेरिज्म अच्छे से पढ़ के आना जब भी तुम्हारा कंसेप्ट क्लियर होगा। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म जिनको नहीं पता है कि वीडियोस देखो मेरी, ठीक है। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म कोऑर्डिनेशन नंबर अगर फोर की बात करूँ, जो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस बनते हैं M A B C D, वो एग्जिबिट कर लेते हैं ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। याद रखना जो आपके टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स होते हैं M A B C D format में होंगे जो, वो आपके यहाँ पे ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका एग्जाम्पल भी दे रखा है, देखो चारों अलग A B C D, N H three, H two O, C L, N O two, ये देखो चारों अलग अलग है, M A B C D, तो ये आपके शो करेंगे, ठीक है। ये बताएं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे कि जो स्क्वायर प्लेनर जो आपके कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, स्क्वायर प्लेनर, वो कभी भी नहीं शो करेंगे ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, याद रखना कभी भी शो नहीं करेंगे स्क्वायर प्लेनर वाले। और क्या बात कही जो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस है मेरे विद फॉर्मूला एम ए बी का whole twice can exhibit optical isomerism. यहाँ बताया गया है कि देखो आपके टेट्राहेड्रल, आपके स्क्वायर प्लेनर वाले आ, नहीं करेंगे और टेट्राहेड्रल वाले में एम ए बी का होल टू वाले आपके कर लेंगे, ठीक है। तो ये मैंने कुछ आपको बेसिक एग्जांपल दे रखे हैं, याद करना चाहो तो कर सकते हो, वरना मेन आपके जो क्वेश्चन आपके आईयूपीएसी पे आ गए, कोऑर्डिनेशन नंबर, ऑक्सीडेशन स्टेट वगैरह पे। कुछ आपके ऑक्टाहेड्रल कंपाउंड जिसमें सिमेट्रिकल बाइडेंडेट लिगेंड्स होंगे, सिमेट्रिकल बाइडेंडेट लिगेंड जैसे एम ए ए का होल थ्राइस, एम ए ए का होल ट्वाइस बी बी, है ना, ये जो है सिमेट्रिकल बाइडेंडेट लिगेंड्स अगर प्रेजेंट होंगे तो ये आपके एग्जिबिट कर लेते हैं ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ठीक है। मैं आपको बहुत ही ऐसे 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 केसेस बता रहा हूँ जिससे क्वेश्चन आता है और कई बार आपसे इस फॉर्मेट में अगर इन सब के कॉम्प्लेक्सेस होंगे तो डायरेक्टली आंख बंद करके आप कह सकते हो हाँ करेंगे भाई, ठीक है। अब स्ट्रक्चर, अब स्ट्रक्चर के बेसिस पे आपके चार टाइप के आपको आइसोमेरिज्म देखने को मिलते हैं। एक आपका आयनाइजेशन आइसोमेरिज्म आपको मिलेगा, हाइड्रेज आइसोमेरिज्म, फिर आपको लिंकेज आइसोमेरिज्म मिलेगा, फिर आपको कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म आपको देखने को मिलेगा। फटाफट से पढ़ते हैं इनके बारे में थोड़ा थोड़ा। तो सबसे पहले अगर बात करूँ आयनाइजेशन आइसोमेरिज्म की, तो जो आयनाइजेशन आइसोमेरिज्म मेरा होता है इसमें आपका same molecular formula but gives different ionizable species, only anions यहाँ पे गिव कर रहा होता है। Same molecular formula but different ionization species आपके यहाँ पे दे रहा होता है एनाइंस। अगर मैं बात करूं हाइड्रेज आइसोमेरिज्म में क्या होता है, same molecular formula but different number of water molecules associated with the central metal. Different number of water molecules यहाँ पे एसोसिएटेड होंगे With respect to the metal central metal atom की बात करें तो आपका हाइड्रेज आपका आइसोमेरिज्म हो गया। लिंकेज आइसोमेरिज्म क्या कहता है? लिंकेज क्या कहता है कि स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म आइसोमेरिज्म होगा शो करेगा बाय एम्बीडेंटेबल लिगेंड जैसे आप जैसे आप कहोगे F E N S three का होल फाइव एस सी एन है ना? या फिर आप कहोगे एनसीएस है ना? देख रहे हो एस सी एन का एनसीएस हो गया। तो आपको इस टाइप के आइसोमेरिज्म देखने को मिल रहा है तो लिंकेज आइसोमेरिज्म के अंदर आ रहा है, ठीक है? एम्बीडेंटेबल लिगेंड्स यहाँ पे यूज हो रहे हैं एस सी एन हो गया, ठीक? आखिरी आपका कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म क्या कहता है? Isomers having both anion and cation as complex entity can interchange position यहाँ पे पोजीशन की इंटरचेंज हो जाएगी of the ligands as well as the metal के भी यहाँ पे इंटरचेंज हो सकती है। जैसे एग्जांपल देखो C R N S three का होल सिक्स सी ओ सी एन का होल सिक्स एंड यहाँ पे आप देख सकते हो सी ओ एन एस थ्री का होल सिक्स हो गया। देखो सी ओ के साथ एन एस थ्री आ गया और यहाँ पे आपका सी आर के साथ सी एन आ गया। ठीक है जस्ट उल्टा हो गया, ठीक है चेंज इंटरचेंज हो गया आपका। क्या हो गया आपका मेन आपका मेटल भी इंटरचेंज हो गया और आपके लिगेंड्स भी इंटरचेंज हो गए। बॉन्डिंग एंड coordination compound हमारे आखिरी कुछ टॉपिक्स में से एक है, जिसमें आपको सबसे पहले वीबीटी थ्योरी बताइए। वीबीटी थ्योरी में ऑलरेडी आपके केमिकल बॉन्डिंग पढ़ा चुका हूँ, जैसे एक बार रिवाइज करा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं कि vacant orbitals of central metal atom जो होते हैं, वो हाइब्रिडाइज करते हैं और overlap with the orbitals of the ligands each containing the lone pair of electrons के साथ यहाँ पे ओवरलैपिंग हो रही होती है। जो लिगेंड है, वो कंटेन करता है at least one lone pair of electrons which can be used for bonding with the central metal atom के बॉन्डिंग वहाँ पे हेल्प हो रही होती है उस लोन पेयर की वजह से, ठीक है? अब यहाँ पे आपको हाइब्रिडाइजेशन वगैरह के बारे में लिखा है, दोबारा पढ़ाने का कोई मतलब नहीं है कि एसपी थ्री हाइब्रिडाइजेशन में आपको स्ट्रक्चर कैसा होगा, आपको टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, जैसे एनआईसीओ का होल फोर हो गया या फिर एनआईसीएल फोर का यहाँ पे टू नेगेटिव हो गया। डीएसपी टू हाइब्रिडाइजेशन की बात करूँ तो यहाँ पे स्क्वायर प्लेनर यहाँ पे स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा होता है, स्क्वायर प्लेनर देखने को मिल रहा होता है। ये पूरी टेबल मैंने आपको केमिकल बॉन्डिंग वाले उसमें दिखाई थी, तो प्लीज जाके प्लीज केमिकल बॉन्डिंग वाले एक बार लेक्चर देखा है, आपको पूरे हाइब्रिडाइजेशन यहीं से समझ में आ जाएगी, तो वार्ड नंबर निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वीबीटी थ्योरी वहाँ पे अच्छे समझाई गई है। एसपी थ्री टाइप का हाइब्रिडाइजेशन है तो आपको यहाँ पे ट्राइगोनल बाई पिरामिडल आपको यहाँ पे देखने को स्ट्रक्चर मिल रहा होता है। एग्जाम्पल एफईसीओ का होल फाइव सीओसीएल का, ये निकालोगे, इसका डायग्राम स्ट्रक्चर बनाओगे तो अगेन आपको यहाँ पे इस टाइप की हाइब्रिडेशन मिलेगी और जैसी हाइब्रिडेशन निकल के आई वैसी आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर समझ में आ गया complex. Inner inner orbital complex में आपका inner N minus one D आपका ऑर्बिटल यहाँ पे आपकी होती है और आउटर वाली में आपका N S and N P orbital आपकी हाइब्रिडाइज हो जाती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो इस वाले एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हाइब्रिडाइज आपकी जो हाइब्रिडाइजेशन है वो है D two S P three, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्सेस की, वो यहाँ पे आर ऑल्सो कॉल्ड आपके are also called the spin paired और द लो स्पिन और स्ट्रॉन्ग फील्ड कोवेलेंट कॉम्प्लेक्सेस भी मैं बोलता हूँ, जो इनर आपके ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं। जब इनर वाला डी अगर हाइब्रिडेशन में आपके इन्वॉल्व हो गया है तो वो आपका इनर ऑर्बिटल बोला जाता है और उनको मैं बोलता हूँ स्ट्रॉन्ग फील्ड कोवेलेंट कॉम्प्लेक्सेस का नाम देता हूँ मैं उन्हें, ठीक है। आपके जो आउटर ऑर्बिटल्स होते हैं उसमें आपका आउटर एन एस, एन पी और एन डी आपका जो ऑर्बिटल्स होते हैं वो हाइब्रिडाइज होते हैं। जैसे कुछ आपको एग्जाम्पल यहाँ पे गिवन है, अगेन आप इसका वीबीटी से आप डायग्राम बनाओगे तो आपको जैसे ही आपके हाइब्रिडेशन के अंदर आउटर वाले ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व होने लग गए जो मैंने बताया वो आपका आउटर ऑर्बिटल हो गया, ठीक है। कॉम्प्लेक्स जो आपके आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं उन्हें मैं स्पिन फ्री या फिर हाई स्पिन या फिर वीक फील्ड या फिर लो फील्ड आयनिक कॉम्प्लेक्सेस का नाम मैं देता हूं। इनर ऑर्बिटल का अलग नाम था, आउटर ऑर्बिटल का अलग नाम है। देखो वीबीटी फॉर सम कॉम्प्लेक्सेस यहाँ पे गिवन है कि जैसे कॉम्प्लेक्स है आपका एमएनसीएन होल सिक्स फोर नेगेटिव यहाँ पे इसकी चार्ज यहाँ पे दे रखा है। तो इसकी अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से यहाँ पे इसकी हाइब्रिडेशन निकालना चाहूँ, देखो जैसे आपका यहाँ पे सीएन है तो सीएन तो वेरी आपकी स्ट्रॉन्ग लिगेंड है। आपको एक बार दिखा दूंगा कौन से वीक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, भी आगे टेविक चार्ट है, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग लिगेंड यहाँ पे पेयरिंग हो रही होगी। यहाँ पे देखो एक दो एक दो तीन चार पांच, आखिरी में आपके यहाँ पे पेयरिंग के बाद आपके यहाँ पे ये ऑर्बिटल्स खाली छूट। अगर मैं इसकी हाइब्रिडेशन निकालना चाहूँ तो देखो डी एक दो, तो D two S P three, एक दो तीन, तो D two S P three आपको हाइब्रिडेशन देखने को मिल रही होती है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसकी ज्योमेट्री की, तो ऑक्टाहेड्रल आपको ज्योमेट्री इसकी देखने को मिल रही होती है। Low spin complexes, number of unpaired electrons या फिर मैग्नेटिक कैरेक्टर पैरामैग्नेटिक आपको देखने को मिल रहा होगा। एक और एग्जांपल लूँ, F C N six three negative, अगर मैं इसका मैं एक बार लूँ तो एफ ई का आपको जैसे कि पता है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने की थोड़ी कोशिश करो। अगर आप इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो यहाँ पे आपका एफ थ्री प्लस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, एफ थ्री प्लस देखने को मिल रहा होगा। अगर यहाँ पे आप इसको एक्सपैंड करोगे तो यहाँ आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे किसके साथ है, सी एन के साथ है। सी एन अगेन एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, है ना, एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, पेयरिंग कराएगा, पेयरिंग कराएगा। तो आप यहाँ देख सकते हो एक दो तीन चार पांच, थ्री डी फाइव है, थ्री डी फाइव है, तो एक दो तीन चार पांच यहाँ पे पेयरिंग होने के बाद यहाँ पे आपका एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच गया। तो ये पैरामैग्नेटिक इन नेचर हो सबसे पहले तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हाइब्रिडेशन कितनी हुई आपकी, D two S P three, again D two S P three आपकी अगेन इसकी हाइब्रिडेशन हो गई। यहाँ पे आपको F E C N six three negative का ही दिखाया गया। ज्योमेट्री अगेन आपको इसकी ऑक्टाहेड्रल देखने को मिल रही है और लो स्पिन कॉम्प्लेक्स है, पैरामैग्नेटिक इन नेचर है क्योंकि एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच गया, पेयर्ड है तो डायमैग्नेटिक होता है। अगेन यहाँ पे देखो C O N H three six three positive का निकालना जैसे, तो निकालो, खुद निकालो, मैं सामने आ गया, बताओ सामने आ गया, पॉज करो, बताओ इसका फटाफट से। अब पॉज करके बताओ कि क्या इसका आ, कैसे नेचर डायमैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक है, किस टाइप का कंपाउंड है, लो स्पिन हाई स्पिन, बताओ क्या हाइब्रिडेशन है इसकी, क्या स्ट्रक्चर है, बताओ। डाल लिया होगा यार अब तक तो, ठीक है। ये D two S P three hybridization again आएगा, इसकी ज्योमेट्री अगेन ऑक्टाहेड्रल आपको देखने को मिल रही है, ऑक्टाहेड्रल एंड अगेन यहाँ पे आपको लो स्पिन देखने को मिलेगा, बट इस टाइम यहाँ पे कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो क्या होगा, पैरामैग्नेटिक होगा कि डायमैग्नेटिक होगा, डायमैग्नेटिक इन नेचर होगा। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे कितने, यहाँ पे zero number of unpaired electrons है, तो आपका यहाँ पे जो हुआ डायमैग्नेटिक इन नेचर हो गया। आई होप कि तुम्हें चीज समझ में आ गई। बस वीबीटी ऐसी है, एक बार खुद सॉल्व करके देखोगे, बाकी केमिकल बॉन्डिंग देख के आओ मेरी वीडियो, वहां तुम्हें समझ में आ जाएगा। यहाँ एक बात लिखी गई है कि अगर आपका स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो वहां पे आपका इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है, और अगर आपका वीक फील्ड लिगेंड है तो आपका आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है। इनर ऑर्बिटल आउटर ऑर्बिटल आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। Magnetic properties of coordination compound की बात करूं तो ये can be easily calculated by the formula. ये मैग्नेटिक मोमेंट का मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे फॉर्मूला पहले बता चुका बता चुका हूँ। Under root N N plus two, यहाँ पे एन जो है आपका नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है, जितने आपके number of unpaired electrons present है उसके हिसाब से आपको उसका मैग्नेटिक मोमेंट आपको पता लग जाएगा। ये फॉर्मूला अगेन केमिकल बॉन्डिंग में भी पढ़ा है, तो प्लीज वहां जाके चेकआउट कर लें, बार बार रिवाइज करने की जरूरत है। सीएफटी जो थ्योरी है बहुत ही एक टाइप की, ऐसे बोल सकता हूँ ऐसी ठीक ठाक ही थ्योरी, कोई इतनी इंपॉर्टेंट खास नहीं, कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है, एक बार देख सकते हो कि splitting of the d orbitals of metal ion अगर बात करूं under the influence of approaching ligands, यहां पे इसको बोलता हूं क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग, और इट इज डेजिग्नेटेड बाय किस सिंबल से, आपको ये सिंबल दे रखा है।
And the crystal field splitting, इसको हम बोलते हैं क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी। तो सीएफटी से कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है, एक बार डेफिनेटली आप चेकआउट करना। मैंने इसको Notes में इंक्लूड कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको अगर आपको ब्रॉड व्यू पढ़ना है तो आप एक बार सीएफटी को मेरे Notes में आप पढ़ सकते हो, पूरा यहाँ पे मैंने अच्छे से इंक्लूड किया गया है। Notes आपको कहाँ मिलेंगे, English World के ऐप पे जाके चेकआउट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पे आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मुला कई बार पूछा जाता है, ये बस मैं एक बार मार्कआउट कर देता हूँ आपके लिए। आपका बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मुला है तो प्लीज आप इसको डेफिनेटली मार्कआउट कर लेना, इससे कभी कभार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इस फॉर्मुले से पूछा जाएगा, सीएफटी से बाकी तो कुछ नहीं पूछते, ठीक है। अब the factor determining the magnitude of the orbital splitting energy जो है आपके कौन कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं वो, ठीक है। नेचर ऑफ द लिगेंड हो सकता है, नेचर भाई कैसा है, इस नेचर मतलब वीक फील्ड लिगेंड और आपके स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड्स की बात कर रहे हैं, इसमें आपको स्मॉल वैल्यू देखने को मिल रही होगी इसकी, एंड वो आपके वीक फील्ड लिगेंड, इसमें ज्यादा देखने को मिल रही होगी तो आपकी स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। बस ये दिखाना चाह रहा था, ये डायग्राम है ना, ये वेरी इंपॉर्टेंट, इसको मन में बसा लो। ये आपके वीक फील्ड लिगेंड्स के एग्जांपल दे रखी है, ये आपके स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, मैं सीएन बोला था ना, देखो ये सीएन है ना, ये बोला था स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, ये दोनों बस कर लो, याद रखना, अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो पेयरिंग कराएंगे, very very important, weak field ligand है तो पेयरिंग नहीं कराते, ठीक है। दूसरे, दूसरे किस चीज पे डिपेंड करते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट पे डिपेंड करते हैं। अगर higher the ionic charge on the central metal ion है, उसकी ग्रेटर आपको वैल्यू आपके यहाँ पे इसकी बढ़ती जाएगी, आपको देखने को मिल रही होगी। अगर यहाँ पे अगर मैं बात करूं जिसका हायर ऑक्सीडेशन स्टेट है, जो आपके मेटल आयन का हायर ऑक्सीडेशन स्टेट है, वहां पे आपकी लार्जर आपको एनर्जी स्प्लिटिंग एनर्जी आपको देखने को मिल रही होगी done by ion with lower oxidation state के कंपेरिजन में, ठीक है, समझ गए। जिसकी जितनी ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती जाएगी उतना यहाँ पे आपकी एनर्जी भी बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। तीसरा क्या हो गया आपका nature of the metal ion हो गया। Nature of the metal ion, the coordination it of second and third transition series की बात करूं, have greater tendencies to form low spin complexes as compare to the first transition series. तो सेकंड एंड जो थर्ड ट्रांजिशन सीरीज है उनका यहाँ पे ग्रेटर टेंडेंसी हो जाती है किस चीज को फॉर्म करने के लिए, लो स्पिन कॉम्प्लेक्सेस को फॉर्म करने के लिए। तो बस ये first and first second third series के रिलेटेड कुछ मैंने चीजें बताई है, फर्स्ट में इतनी नहीं होती, ठीक है। लास्ट टॉपिक यहाँ पे इस चैप्टर का इफेक्टिव एटॉमिक नंबर की बात करूं, ई ए एन, तो ई ए एन जो फॉर्मुला होता है very very important, Z of metal minus oxidation state of the metal, Z plus आपका 2 times of coordination, uh, number of the metal, आपका यहाँ पे ये फॉर्मुला बनता है E N effective atomic number का, कभी कभी पूछ लिया जाता है। एग्जाम्पल अगर मैं लूं यहाँ पे इन K four F E C N six, इस कॉम्प्लेक्स की अगर मैं बात करूं तो इसका क्या होगा यहाँ पे आपका इफेक्टिव एटॉमिक नंबर, तो क्या होगा ई एन क्या होगा आपका, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, आपको देखो आपको जेड ऑफ द मेटल, सबसे पहले आपको जेड ऑफ द मेटल लिखना है, Z of the metal, Z of the metal, Z of F E क्या हुआ आपका 26 हुआ, माइनस आपका क्या लिखना है oxidation state of the metal, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो, ये आपका हो गया प्लस टू, तो आपका माइनस टू हो गया है ना, आपका आपको माइनस करना ऑक्सीडेशन स्टेट तो आपका 2 हो गया, प्लस प्लस आपको 2 टाइम्स करना है किसके, into six, coordination number of the metal, coordination number of metal कितना है आपका 6 है, तो 6 इंटू टू हो गया। तो टोटल अगर आप इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालोगे तो 36 आ जाएगा। तो क्या याद रखना है भाई हमको, हमें याद रखना है ये फॉर्मुला, तो ये फॉर्मूला प्लीज मन में बसा लीजिए अपने, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर का कई बार पूछा जाता है और एग्जाम्पल भी बता दिए, इसके क्वेश्चन आप सॉल्व करना है, एनसीईआरटी की back question, in text question, example सब कर लो, कर डालो, ठीक है। तो गाइस आई होप कि आपको डेफिनेटली चैप्टर पसंद आएगा। चैप्टर पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, मेरे Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर लें, टेलीग्राम को जाकर ऑफिशियल में सब्सक्राइब कर लें। एंड इसके जो Notes हैं, जो बहुत प्यारे से Notes आपके लिए बनाए गए हैं, हैंड रिटन शॉर्ट Notes, तो प्लीज आप जाके इन्हें English World का ऐप डाउनलोड कर लें, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, पूरा प्रोसेस कि आप कैसे इन्हें एक्सेस कर सकते हो, फटाफट जाके चेकआउट करो। फोड़ते रहो, पढ़ते रहो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay blessed, good bye, bye bye, फोड़ते रहो।